बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम to all my viewers and students. Students, आज हम लोग बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है diuretics. diuretics के सबसे पहले हम लोग क्लासिफिकेशन देखेंगे ताकि हमारे पास हमें एक पिक्चर क्लियर हो कि कौन सी ड्रग जो है वो किस किस क्लास में फॉल कर रही है, और फिर हम इसका एक क्विक और कंप्रीहेंसिव रिव्यू लेंगे ताकि हमारी अंडरस्टैंडिंग भी क्लियर हो और हमारे कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो। तो सबसे पहले आप लोग मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियोज़ के बारे में आपको पता चलता जाए। अच्छा, अब हम लोग स्टार्ट करते हैं diuretics. diuretics को मैंने जो क्लासिफिकेशन की है वो डिवाइड किया है इसको एफिकेसी के लिहाज से। सबसे पहले जो आ जाते हैं हाईली एफिकेशियस diuretics आ जाते हैं। हाईली एफिकेशियस diuretics में आ जाता है furosemide and torsemide. Furosemide and torsemide दोनों ही loop diuretics हैं, यानी कि ये ascending limb of loop of Henle में एक्ट करते हैं। उसके बाद आ जाता है medium efficacy diuretics. Medium efficacy diuretics में आ जाते हैं thiazide diuretics. Thiazide diuretics जो हैं ये एक्ट करते हैं डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स में ये एक्ट करते हैं। और इनकी क्लासेस अगर हम लोग देखें तो इनमें मेन इंपॉर्टेंट जो है वो चार ड्रग्स हैं, जिनमें chlorothiazide, hydrochlorothiazide, benzthiazide and chlorthalidone आ जाता है। अच्छा, अब ये थायाजाइड है और इनमें जो है थायाजाइड लाइक diuretics दोनों में जो क्लोरथायाजाइड एंड हाइड्रोक्लोरथायाजाइड है ये तो है थायाजाइड, लेकिन जो क्लोरथैलिडोन है ये थायाजाइड लाइक diuretics है, यानी कि इनमें थायाजाइड जैसा स्ट्रक्चर नहीं होता, लेकिन इनमें सल्फोनामाइड ग्रुप जो है वो मौजूद होता है, इसीलिए इनको थायाजाइड लाइक diuretics कहा जाता है। ठीक है, अच्छा, उसके बाद आ जाता है हमारे पास वीक diuretics या फिर एडजंक्टिव्स, यानी कि जो किसी के साथ कम्बिनेशन में लिए जा रहे हैं, ठीक है, जिनको अलोन नहीं आप दे रहे हैं बल्कि किसी के साथ कम्बिनेशन में दे रहे हैं। अच्छा, वीक का मतलब ये है कि इनकी जो डायूरेटिक एफिकेसी है वो इतनी ज़्यादा नहीं है। इनमें जो सबसे पहले क्लास है वो आ जाती है carbonic anhydrase inhibitor. वो एक्ट करते हैं प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स में, और इसमें जो ड्रग मोस्ट इंपॉर्टेंट या मोस्ट कॉमन ड्रग है वो है एसिटाजोलामाइड। उसके बाद आ जाता है potassium sparing diuretics. Potassium sparing diuretics जो कि पोटेशियम की लॉस को कम करते हैं या लॉस को इनहिबिट करते हैं और उसको बॉडी में जो है वो कंजर्व करते हैं। पोटेशियम स्पेयरिंग diuretics में दो टाइप्स आगे आ जाती हैं, एक है एल्डोस्टेरोन एंटागोनिस्ट और एक आ जाता है जो inhibitor of the renal sodium epithelial channels, यानी कि जो एपिथेलियल चैनल्स होते हैं, यानी कि किडनी के अंदर जो सोडियम में सोडियम के एपिथेलियल चैनल्स हैं कलेक्टिंग ट्यूब्यूल्स ट्यूब्यूल्स के अंदर, उनको ये इनहिबिट करते हैं। और इनमें कौन कौन सी आ जाती है, ट्राईएम्ट्रीन आ जाता है और एमाइलोराइड आ जाता है। ठीक है, ट्राईएम्ट्रीन एंड अमाइलोराइड। ठीक है, अब ये दो हो गए। उसके बाद आ जाता है हमारा, अच्छा हम लोगों ने कार्बोनिक एनहाइड्रेस देख ली है वीक में जो है, और या adjunctive carbonic anhydrase inhibitors, potassium sparing diuretics and third इस क्लासेस में आ जाती है ऑस्मोटिक diuretics. ऑस्मोटिक diuretics में दो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एक आ जाता है मैनिटोल और दूसरा आ जाता है ग्लिसरॉल। कुछ क्लासिफिकेशन इसके पार्ट्स के लिहाज से भी होती है कि किस पार्ट पे ये एक्ट करते हैं। सबसे पहले क्योंकि प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल आता है, फिर उसमें carbonic anhydrase आते हैं, फिर आगे फर्दर चलते जाओ फिर डायूरेटिक वो loop diuretics आ जाते हैं, फिर थायाजाइड आते हैं, क्योंकि थायाजाइड जो है क्योंकि पार्ट के लिहाज से ना सबसे पहले प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स आएंगी, उसके बाद descending limb and ascending limb of loop of Henle आएगी। ठीक है।
तो ये आ जाते हैं। उसके बाद आ जाता है डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल, वहाँ पर थायाजाइड diuretics एक्ट करती हैं। उसके बाद कलेक्टिंग डक्ट्स आ जाते हैं या कलेक्टिंग ट्यूब्यूल्स आ जाती हैं, वहाँ पोटेशियम स्पेयरिंग diuretics एक्ट, एक्ट करती हैं, ठीक है। और जो ऑस्मोटिक डायूरेटिक है वो किसी पार्ट में नहीं, बल्कि वो ये होता है कि उनकी वो ऑस्मोटिक प्रेशर या ऑस्मोलैरिटी को जो है ना वो चेंज करती हैं, ठीक है ना, यूरिन की, इसकी वजह से जो है वो वाटर की मूवमेंट होती है ल्यूमेन के अंदर, ठीक है ना, ट्यूब्यूलर ल्यूमेन के अंदर उसकी मूवमेंट होती है। तो अब हम डिटेल्स की तरफ जाते हैं, ठीक है ना, इन सारे diuretics की डिटेल्स की तरफ जाते हैं। सबसे पहले हम लोग देखते हैं carbonic anhydrase inhibitor. अच्छा, ये स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि अगर आपको ये नोट्स चाहिए क्लासिफिकेशन के या फिर ये जो क्विक रिव्यू के जो नोट्स हैं अगर आपको चाहिए तो इसका मैं प्रोसीजर डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगी और आप उसके ज़रिए जो है ये नोट्स ले सकते हैं। आपको ये अच्छा एक तरह की समरी मैंने बनाई हुई है, इसमें सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने ऐड किए हैं ताकि एग्ज़ाम्स के लिए भी जो कंपटीशन एग्ज़ाम है या वाइवा या mphill के एग्ज़ाम है या फिर कंपटीशन ppsc एग्ज़ाम या आपके अपने प्रॉफ के एग्ज़ाम है, उसके लिए आपका जो है रिव्यू भी हो जाए। और अगर आप ये इतना लिखते भी हैं तो ये कंप्रिहेंसिव है बिल्कुल, ठीक है, आपको मार्क्स भी मिलेंगे और टीचर भी आपसे इंप्रेस होगा कितने अच्छा आप लोगों ने टैबुलर फॉर्म में जो है वो चार्ट की फॉर्म में सारा कुछ एक्सप्लेन किया और डायग्रामेटिक प्रेजेंटेशन भी है आपकी। अच्छा, सबसे पहले हम लोग carbonic anhydrase inhibitors देख लेते हैं। इनमें मैंने आपको बताया था जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो है एसिटाजोलामाइड। अच्छा, क्योंकि हम लोगों ने इनको पढ़ा है एज अ वीक diuretics के तौर पे, सो इसलिए इनका यूज़ एज अ डायूरेटिक कम होता है, ठीक है। इनका जो दूसरे फार्माकोलॉजिकल जो एक्शंस है वो ज़्यादा होते हैं, ठीक है, उस उसके लिए ये ज़्यादा इस्तेमाल किया जाने वाला ड्रग है या ये क्लास ऑफ द ड्रग उनके लिए ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं, मतलब अदर देन डायूरेटिक इफेक्ट, ठीक है ना। ये आप लोग देख सकते हैं अदर देन डायूरेटिक इफेक्ट, ठीक है। ये लेस एफिकेशियस है than thiazide and loop diuretics की निस्बत। अच्छा, अब एसिटाजोलामाइड का जो मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है इसको देखने से पहले सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि एक आ, जो किडनी के सेल का क्या स्ट्रक्चर है या उसमें क्या क्या जो है वो मौजूद होते हैं चैनल्स वगैरह। अच्छा, अब सबसे पहले हम लोगों ने ये देख लेना कि carbonic anhydrase inhibitor ये एक्ट कहाँ पर करते हैं। ये एक्ट करते हैं प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स। अगर आप चाहते हैं कि मैं बिल्कुल डिटेल मैकेनिज्म्स की वीडियो बनाऊं तो वो भी मैं आपके लिए बना दूंगी, वो फिर वन आवर के ज़्यादा टाइम लगेगा, इसलिए मैंने क्विक जो मैकेनिज्म्स के बारे के लिए ये वीडियो बनाई है। अगर आप चाहते हैं डिटेल के लिए डिटेल भी बनाऊं एक वीडियो तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। अच्छा, जो रीनल के जो सेल है ना उनमें उनकी दो साइड्स हैं, एक आ जाती है बेजोलेटरल साइड और एक आ जाता है ल्यूमिनल साइड आ जाती है, ठीक है ना, जो कि ल्यूमिनल मेम्ब्रेन होती है, ठीक है। यहाँ पर चैनल्स होते हैं और एक यहाँ पर चैनल होते हैं। ल्यूमन क्यों, इसको ल्यूमिनल साइड क्यों कहा जा रहा है, क्योंकि ये ल्यूमन को फेस कर रही है। यहाँ पर किडनी वो जो ट्यूब्यूलर ल्यूमन्स हैं, ठीक है ना, जहाँ पर ट्यूब्यूल है और ट्यूब्यूल के अंदर यूरिन जो भी है उसका जो भी यूरिन है आ, मतलब, और इसके अलावा जो भी वेस्ट मटेरियल जैसे आपका मतलब बॉडी से जो भी वेस्ट मटेरियल निकल रहा है, बेशक वो ड्रग मेटाबोलाइट्स निकल रहे हैं या आपके मेटाबॉलिक प्रोडक्ट्स जो भी किडनी से निकलते हैं नॉर्मल कंडीशन में। अच्छा, ये ल्यूमिनल साइड और एक आ जाती है बेसोलेटरल मेम्ब्रेन।
जो बेसोलेटरल साइड है उसमें एक पंप लगा होता है potassium sodium potassium ATPase pump, जो कि सोडियम को जो है इनटू द ब्लड पंप करता है और पोटेशियम को ब्लड से जो है वो सेल के अंदर पंप करता है। जब ये सेल के अंदर पंप करता है तो अगर सेल के अंदर इसकी कंसंट्रेशन ज़्यादा हो जाए तो फिर सेल जो है वो इसको बाहर निकाल देता है पोटेशियम चैनल के ज़रिए, ठीक है। यहाँ मैंने ड्रॉ नहीं किया, वैसे पोटेशियम चैनल के ज़रिए इसको बाहर निकाल देता है, ठीक है। अब एक तरफ अब ये जो है प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल के जो है ये एक सेल है। अब इसके अंदर क्या होता है, या इस साइड पे ल्यूमिनल साइड पे जो है वो एक ट्रांसपोर्टर, काउंटर ट्रांसपोर्टर लगा। काउंटर ट्रांसपोर्टर वो ट्रांसपोर्टर होता है जो कि एक आयन को अगर इनसाइड द सेल पंप कर रहा है, ठीक है ना, तो दूसरे आयन को आउटसाइड द सेल पंप करेगा, ठीक है, या ट्रांसपोर्ट करेगा। जैसे अब ये सो, सोडियम हाइड्रोजन काउंटर ट्रांसपोर्टर है, ये सोडियम को जो है इनसाइड द सेल पंप करेगा और हाइड्रोजन आयन को जो है ये आउटसाइड पंप करेगा, ठीक है। अब होता क्या है यहाँ पर, अब होता क्या है कि नॉर्मल कंडीशन में जिस तरह सोडियम हाइड्रोजन काउंटर ट्रांसपोर्टर है, ठीक है, ये जो है पंप करेगा सोडियम को इनसाइड एंड हाइड्रोजन आयन को आउटसाइड, यानी कि सेल से बाहर into the lumen, tubular lumen में पंप करेगा। बाइकार्बोनेट आयन जो है वो मौजूद होता है, वो फिल्टर होकर आता है, ठीक है ना, प्लाज्मा फिल्ट्रेट से जो है, प्लाज्मा जब जब ब्लड पास करता है वो कैपिलरीज से, तो ग्लोमेरुलस जो है वो इसको फिल्टर करता है और इसी तरह जो प्लाज्मा और जो दूसरा जो मटेरियल होते हैं इसी तरह ये फिल्टर होकर आता है बाइकार्बोनेट आयन भी। अब इसका और इसका रिएक्शन जो है वो होता है और वो क्या बनाता है, ये स्पॉन्टेनियस ऑक्सीडेशन रिएक्शन के ज़रिए होता है, ठीक है ना, वो बना देता है एच टू ओ, ठीक है ना, H two C O three sorry. अच्छा, ये टूटता भी H two C O three जो है इसमें स्पॉन्टेनियसली है और ये रिएक्ट भी करते हैं जिस तरह आम जो है रिएक्शन हो जाता है उस तरह से। अब ये जो बाइकार्बोनेट है ना, हाइड्रोजन बाइकार्बोनेट, इसका जो कन्वर्जन है कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर में, ये कैटालाइज कर रहा होता है एसिटाजोल एसिटाजोलामाइड कह रही हूँ, कार्बोनिक एनहाइड्रेज, ठीक है ना। कार्बोनिक एनहाइड्रेज एक एंजाइम है जो इसकी कन्वर्जन जो है वो कैटालाइज कर रहा होता है, यानी कि हाइड्रोजन बाइकार्बोनेट को जो है वो कन्वर्ट कर रहा होता है, हाइड्रोजन कार्बोनेट को कन्वर्ट करता है कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर में, ठीक है। अब ये carbon dioxide being a lipophilic molecule, ये जो है वो सेल के अंदर मूव कर जाता है। ये कार्बन डाइऑक्साइड रिएक्ट करता है यहाँ पर वाटर के साथ। अब वाटर कहाँ से आया, सेल के अंदर बहुत ज़्यादा मैकेनिज्म है जैसे आप लोगों ने पढ़े होंगे नाइन टेन में भी, जो भी साइकिल्स होते हैं सेल के अंदर उनके ज़रिए ये वाटर प्रोड्यूस होता है, ठीक है। अब इन दोनों का आपस में रिएक्शन होता है और ये रिएक्शन कैटालाइज कौन कर रहा है, कार्बोनिक एनहाइड्रेज, जो कि बना देता है हाइड्रोजन बाइकार्ब हाइड्रोजन कार्बोनेट बना देता है, ठीक है। अब ये हाइड्रोजन कार्बोनेट जो है ये टूटता है स्पॉन्टेनियसली, स्पॉन्टेनियस ऑक्सीडेशन के ज़रिए, और ये जो है वो टूटता है हाइड्रोजन आयन और बाइकार्बोनेट आयन। अब ये जो बाइकार्बोनेट आयन है असल में ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है बॉडी के लिए, क्योंकि बॉडी में all the time acid produce हो रहा होता है और उसको कंजर्व करना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसलिए ये जो बॉडी का मैकेनिज्म क्या है कि इसको बचाना है इस आयन को, ठीक है ना, बाइकार बाइकार्बोनेट आयन को जो है बचाना है। ये भी जो है एक काउंटर ट्रांसपोर्टर के ज़रिए जो है वो ब्लड में वापस जाएगा और ये काउंटर ट्रांसपोर्टर कौन सा होता है, क्लोराइड बाइकार्बोनेट काउंटर ट्रांसपोर्टर, यानी कि जो बाइकार्बोनेट आयन है ये ब्लड में जाएगा और क्लोराइड जो है वो ब्लड से सेल के अंदर आएगा और फिर ये सेल के से बाहर भी जा सकता है, ठीक है ना। क्लोराइड चैनल के ज़रिए ये चला जाता है बाहर। अब आमतौर पे क्या हो रहा है कि हाइड्रोजन बाहर जा रहा है, सोडियम अंदर जा रहा है और ये सोडियम जब अंदर आता है तो ये सोडियम पोटेशियम एटीपीएस पंप के ज़रिए जो है वो पंप होता है ब्लड में और पोटेशियम बाहर निकलता है। अब बाहर क्या कौन कौन सी चीज़ें निकल रही हैं नॉर्मल मैकेनिज्म में, पोटेशियम एंड क्लोराइड और बाइकार्बोनेट और सोडियम अंदर जा रहा है। लेकिन जब हम लोग दे देंगे acetazolamide which is a carbonic anhydrase inhibitor, तो वो इस रिएक्शन को भी जो है वो इनहिबिट करेगा जो कि carbonic anhydrase catalyse कर रहा है। जब ये नहीं बनेगा तो कार्बन डाइऑक्साइड नहीं प्रोड्यूस होगी, जब ये नहीं प्रोड्यूस होगी इनका रिएक्शन नहीं होगा, इनका भी रिएक्शन जो है वो इनहिबिट हो जाएगा। जो पहले से मौजूद है वो इनको इनहिबिट कर, मतलब जो अगर पहले से कोई कार्बन डाइऑक्साइड अंदर है और इनका आपस में रिएक्शन कैटालाइज करवा रहा है carbonic anhydrase, तो वो भी जो है एसिटाजोलामाइड के आने के बाद जो है ये कैटालाइज नहीं होगा। जब ये कैटालाइज नहीं होगा जो बाइकार्बोनेट आयन है वो भी ब्लड में वापस नहीं जाएंगे, ठीक है ना। जब ये बाइकार्बोनेट आयन ब्लड में वापस नहीं जाएंगे तो इसका मतलब है ब्लड में इसकी कमी हो गई और ये वाला जो बाइकार्बोनेट है ये ऐसे का ऐसे ही जो है ये जो सॉरी ये वाला जो बाइकार्बोनेट है हाइड्रोजन बाई हाइड्रोजन कार्बोनेट ये बाहर निकल जाएगा बॉडी से, ठीक है ना। इसी तरह सोडियम का जो है जब यहाँ पर बाइकार्बोनेट ब्लड के अंदर नहीं जाएगा तो ऑब्वियसली जब ये टूटता है तो hydrogen ion and bicarbonate ion बनता है, ठीक है ना। तो जब ये टूटते हैं तो फिर मतलब इनकी ब्रेकडाउन होती है तो फिर हाइड्रोजन भी नहीं होगा एक्सचेंज के लिए, सोडियम की एक्सचेंज के लिए। तो सोडियम के एक्सचेंज के लिए जब हाइड्रोजन ही नहीं होगा, ठीक है, तो फिर क्या होगा कि ये सोडियम जो है वो बाहर बाहर ही रहेगा, ठीक है ना, इनटू the tubular lumen में ही रहेगा। सो असल में हो क्या रहा है कि ये जो रिएक्शन है ना, मैं आपको एक क्लियर करके दिखाती हूँ। ये ये जो है H two C O three ये ब्रेक डाउन होता है, स्पॉन्टेनियस ऑक्सीडेशन होती है और ये hydrogen ion and bicarbonate ion बनाती है, ठीक है ना। जब एसिटाजोलामाइड जो है इस रिएक्शन को यानी कि इसके बनने को ही जो है वो ख़त्म कर देगा, ठीक है ना। एसिटाजोलामाइड इसको इनहिबिट कर रहा है ना, क्योंकि यहाँ पर वो एक्ट करता है एसिटाजोलामाइड। जब ये नहीं होगा तो ये दोनों भी नहीं बनेंगे, ठीक है। अब ये हाइड्रोजन फिर अवेलेबल नहीं होगा for the counter exchange of the sodium. मैंने आपको बताया कि जो सोडियम की रीअब्जॉर्प्शन कैसे होती है, अच्छा सोडियम की जो रीअब्जॉर्प्शन है ये ज़्यादातर जो है ना सेल के अंदर ये इसी तरह से होती है काउंटर ट्रांसपोर्टर हाइड्रोजन के साथ, ठीक है ना। तो जब इसकी जो है रीअब्जॉर्प्शन नहीं होगी सोडियम की तो उसका मतलब क्या है कि सोडियम जो है वो फिर ट्यूब्यूल में रहेगा। अब जब आयंस जो हैं वो जिस तरफ आयंस की मूवमेंट होती है वाटर भी उन्हीं मूवमेंट को फॉलो करता है, तो फिर वाटर भी मूव नहीं करेगा, ठीक है, इनटू the cell, जिसकी वजह से जो यूरिन आउटपुट है वो इंक्रीज हो जाएगा। अब एक दफ़ा हम लोग दोबारा से पढ़ लेते हैं। ये इनहिबिट कर रहा है एसिटाजोलामाइड carbonic anhydrase को विच लोकेटेड इंट्रासेलुलरली, यानी कि जो सेल के अंदर भी है, ठीक है ना, सेल के अंदर भी मौजूद है, और जो है and on the apical membrane, जो कि एपिकल मेम्ब्रेन में भी ये मौजूद है इधर, ठीक है, of the proximal tubules. Carbonic anhydrase असल में किसको क्या कर रहा होता है, कैटालाइज करता है किसके रिएक्शन को, carbonic carbon dioxide and water के, और बनाता है H two C O three which spontaneously oxidize to form hydrogen ion and bicarbonate ion, ठीक है। जब ये नहीं होगा तो इसका मतलब है कि ये भी ये भी प्रोड्यूस नहीं होगा। जब ये बनेगा ही नहीं तो फिर ये भी नहीं बनेगा, हाइड्रोजन आयन भी नहीं बनेगा, जिसकी वजह से decrease the ability to exchange sodium for the hydrogen ion in the presence of acetazolamide which result in the mild diuresis. Bicarbonate ion retain in the lumen, वो भी ल्यूमन में ही रहेगा, ठीक है, जिसकी, जिसकी वजह से यूरिनरी पीएच इंक्रीज हो जाएगी। लॉस ऑफ द बाइकार्बोनेट, अब बाइकार्बोनेट लॉस हो रहा है तो इसका मतलब क्या है कि बाइकार्बोनेट यहाँ पर लॉस हो रहा है, ठीक है, और दूसरा यहाँ पर क्योंकि अंदर जो है अंदर नहीं जा रहा, ठीक है ना, बाइकार्बोनेट, तो इसका मतलब है क्लोराइड भी बाहर नहीं आएगा। जब ये चीज़ बनेगी ही नहीं, H two C O three बनेगा ही नहीं, तो H C O three ion भी नहीं बनेगा, ना ही हाइड्रोजन आयन बनेगा, ठीक है। H C O three ion नहीं बनेगा तो इसका मतलब क्या है कि ये अंदर नहीं जाएगा और क्लोराइड बाहर नहीं आएगा, ठीक है, इसकी वजह से हाइपरक्लोरेमिक मेटाबॉलिक एसिडोसिस हो जाती है, ठीक है ना। उसके बाद क्या आ जाता है कि ये एसिडोसिस हो जाती है और यहाँ पर क्या है, सोडियम जो है वो जब अंदर नहीं आता सेल के तो वो बाहर आता है, जिसकी वजह से डायूरेसिस होती है, ठीक है। अब ये क्या होता है कि कुछ लेकिन प्रॉब्लम ये है कि जब ये हाइपरक्लोरेमिक मेटाबॉलिक एसिडोसिस हो जाए ना तो फिर लंबे इस्तेमाल के बाद जो है ना डायूरेटिक एफिकेसी एसिटाजोलामाइड की कम हो जाती है, ठीक है ना। उसके बाद आ जाती है ये फॉस्फेट एक्सक्रीशन भी करवाता है, लेकिन इसका मैकेनिज्म अननोन है। ये कैसे फॉस्फेट एक्सक्रीशन करवा रहा है ये मैकेनिज्म अभी अननोन है। अच्छा, अब हम लोगों ने स्टार्ट में पढ़ा है कि इसका डायूरेटिक इफेक्ट माइल्ड है, इसलिए ये इतना अपने डायूरेटिक इफेक्ट के लिए यूज़ नहीं होता। हाँ, ये दूसरे अपने फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट्स के लिए यूज़ होता है। वो कौन से फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट हैं और कौन से इसके मेजर थेराप्यूटिक यूजेस हैं वो देख लेते हैं अब हम लोग। उनमें आ जाती हैं दो कंडीशंस, एक आ जाती है glaucoma और एक आ जाती है motion sickness. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोगों ने गौर से सुनना है क्योंकि ये एमसीक्यूज में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। क्लिनिकल केस study इस तरह से प्रेजेंट की जाती है कि एक पर्सन है, उसको motion sickness फील होती है, वो अब ट्रैवल कर रहा है, उसको कौन सी आप दवाई देंगे, ठीक है ना। और सारे diuretics के ऑप्शन होते हैं, ठीक है ना। और जो स्टूडेंट है वो कंफ्यूज हो जाता है कि इसमें diuretics अब कहाँ हम लोग किस तरह से डायूरेटिक किस तरह से इफेक्ट कर रहा है। तो ये इसके यूजेस को याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, खासतौर पर एसिटाजोलामाइड या आप लोग कह सकते हैं carbonic anhydrase inhibitors, ठीक है ना। glaucoma एसिटाजोलामाइड डिक्रीज करता है production of the aqueous humour and decrease करता है intraocular pressure in the patient with the chronic open angle glaucoma जिनमें हो उनका जो है इंट्राओक्यूलर प्रेशर को ये कम करता है। किस तरह से कि ये भी ब्लॉक करता है carbonic anhydrase in the ciliary body of the eye, यानी कि जिस तरह से डायूरेटिक इफेक्ट वो किडनीज में दे रहा है उसी तरह डायूरेटिक इफेक्ट ही आप कह सकते हैं, लेकिन उसको डायूरेटिक नहीं कहेंगे आप लोग, उसको कहेंगे कि एक उसका इंट्राओक्यूलर प्रेशर जो है वो डिक्रीज करने के लिए जो है एक मैकेनिज्म है, ठीक है ना। एक्वास ह्यूमर क्योंकि ये जो ग्लूकोमास में बहुत ज़्यादा होना शुरू हो जाता है, इसकी प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा हो जाती है, तो जो मेन जो टारगेट होते हैं ना किसी भी मैनेजमेंट के लिए glaucoma की, वो यही होता है कि इंट्रा ऑक्यूलर प्रेशर को कम किया जाए और एक्वस ह्यूमर की प्रोडक्शन को भी कम किया जाए, ठीक है ना। तो इसलिए क्या होता है कि यहाँ पर क्या है कि ये ब्लॉक कर देता है कार्बोनिक एनहाइड्रेस को in the ciliary body of the eye, ठीक है। तो जिसकी वजह से जो है ना कि इंट्रा ऑक्यूलर प्रेशर डिक्रीज होता है। अब कुछ टॉपिकल carbonic anhydrase inhibitors भी मौजूद हैं। जो टॉपिकल है उनका फ़ायदा ये है कि वो सिस्टमिक साइड इफेक्ट कॉज नहीं करते हैं, जैसे हाइपरक्लोरेमिक एसिडोसिस वगैरह ये कॉज नहीं करते हैं, ठीक है। जिनमें कौन कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट है, डोरजोलामाइड एंड ब्रिनजोलामाइड, ठीक है ना। ये याद रखना है कि टॉपिकल में जो दो इंपॉर्टेंट है वो डोरजोलामाइड है एंड ब्रिनजोलामाइड। अच्छा, ये जोलामाइड जो है ना, ये आप लोगों ने याद रखना कि ये ऐसे जो कार्बोनिक एनहाइड्रेस इनहिबिटर है, ये इनका आप कह सकते हैं कि एक कोड वर्ड है, ठीक है ना, इतना सा। अच्छा, ये motion sickness में यूज़ होता है, प्रोफाइलैक्सिस के तौर पर ये यूज़ किया जाता है। प्रोफाइलैक्सिस होता है कि एक ट्रीटमेंट से पहले ही, मतलब एक कंडीशन के अकर होने से पहले ही जब आपको रिस्क हो कि आपको पता है कि एक पेशेंट जो है एट रिस्क है, तो आप उसको वो मेडिसिन दे दो, ठीक है ना। जैसे अब एक पेशेंट ट्रैवल करने वाला है तो आपको पता है कि ये पहले भी इसकी हिस्ट्री है motion sickness की, तो आप पहले इसको दे दो ताकि ये जो है इसको, इसका ट्रैवल जो है वो, इसकी जो ट्रैवलिंग है वो सेफली हो, ठीक है। अच्छा, use in the use in the prophylaxis, ठीक है ना, प्रिवेंट करता है ये weakness, breathlessness, dizziness, nausea and cerebral as well as a pulmonary edema. Edemas हो जाते हैं कुछ लोगों को ट्रैवलिंग के दौरान, ठीक है, उसको भी ये प्रिवेंट करता है। अगर काइनेटिक्स की तरफ देखें, काइनेटिक्स जो है हम लोग बहुत ज़्यादा इग्नोर कर लेते हैं, लेकिन ये होता है कि जब आपने पेशेंट को देनी होती है दवाई, सजेस्ट करनी होती है, तो उस वक्त काइनेटिक्स बहुत इंपॉर्टेंट होती है, आपके बहुत काम आती है खासतौर पर pharmacist के, क्योंकि उसको पता होता है कि किसकी इसकी एब्जॉर्प्शन जो है वो किस तरह से होगी, ओरल ज़्यादा अच्छी है, आईवी ज़्यादा अच्छी है या टॉपिकली इसका ज़्यादा फ़ायदा है। जैसे मैंने आपको बताया कि टॉपिकल जो होंगे उनका सिस्टमिक साइड इफेक्ट्स नहीं होंगे, तो क्या है, तो आप लोग प्रेफर करेंगे कि अगर glaucoma के लिए देना तो फिर वो टॉपिकली दे दो ताकि सिस्टमिक साइड इफेक्ट्स ना हो। हाँ, अगर कंडीशन ज़्यादा सीवियर है फिर आप लोग दूसरे तरह दे सकते हैं। अच्छा, इन जो काइनेटिक्स है ये एडमिनिस्टर किए जाते हैं ओरली, नाइन्टी परसेंट इसकी प्लाज्मा प्रोटीन बाइंडिंग है, दोनों ही एलिमिनेट होते हैं बाय द, मतलब सारे ही इसकी जो क्लास है eliminate by both active tubular secretion and passive reabsorption के जरिए, दोनों ही इनका मैकेनिज्म ये है, मतलब एक्स एलिमिनेशन का। अच्छा, उसके बाद आ जाती है इसके adverse effect, metabolic acidosis cause करता है, वो तो हमने देख ही लिया, पोटेशियम डिप्लीशन कॉज करता है ये, ठीक है ना, रीनल स्टोन फॉर्मेशन कॉज करता है, ड्राउजीनेस एंड पैरास्थीसिया, ठीक है ना। पैराथीज पैराथीसिया क्या पैरास्थीसिया क्या होता है कि एबनॉर्मल सेंसेशन होती है स्किन की, जिसमें टिंगलिंग, प्रिकलिंग, चिनलिंग या बर्निंग सेंसेशन हो जाती है या बिल्कुल नमनेस फील होती है। ये जो एसिटाजोलामाइड है ख़ास तौर पे आप लोगों ने इसको अवॉइड करना है in the patient with the hepatic cirrhosis, क्योंकि ये लीड कर सकता है, क्योंकि ये क्या कॉज करता है कि ये डिक्रीज़ कर जाते हैं excretion of the ammonium ion, ठीक है ना, ये इसका एक साइड इफेक्ट है, ये डिक्रीज़ कर जाता है इसीलिए। अच्छा, केस study में बहुत इंपॉर्टेंट है कि आ, आ, एक पेशेंट है उसको डायूरेटिक देना है, उसको हेपेटिक सिरोसिस, आप कौन सा डायूरेटिक उसको सजेस्ट करेंगे, तो कभी भी जो है आप लोगों ने उसमें carbonic anhydrase inhibitors जो है वो नहीं टिक करने, ठीक है ना। कार्बोनिक एनहाइड्रेस बिल्कुल आ, जो है वो अवॉइड किए जाते हैं हेपेटिक सिरोसिस के पेशेंट में, क्योंकि उनका हेपेटिक जो उनका लिवर एक्टिविटी है वो कॉम्प्रोमाइज होती है।
एक और बात कि ये पोटेशियम डिप्लीशन कैसे कॉज करता है, अब हम लोगों ने यहाँ पर देखा कि इसकी सोडियम रीअब्जॉर्प्शन कम हो गई है, ठीक है ना, इस पॉइंट पे। सोडियम रीअब्जॉर्प्शन नहीं हो रही, इसका मतलब है कि सोडियम पोटेशियम एक्सचेंज में नहीं होगा, इस सेल में सोडियम पोटेशियम एक्सचेंज नहीं होगा। लेकिन जब ये ऑनवर्ड मूव करेगी प्रॉक्सिमल ट्यूब्यूल आगे लूप एंड जो लूप डायूरेटिक जो लूप साइड्स हैं लूप ऑफ हिनल में मूव करेगा या फिर जो है डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स में मूव करेगा तो वहाँ पर जो है वो लोड बहुत ज़्यादा होगा, क्योंकि सोडियम बहुत ज़्यादा है। अब सोडियम की तो रीअब्जॉर्प्शन करनी होती है, आगे हर साइड जो है वो इसी मैकेनिज्म या किसी ना किसी तरह दूसरे मैकेनिज्म्स के तरह के ज़रिए जो है सोडियम रीअब्जॉर्ब कर रही है। जब ये नॉर्मल से ज़्यादा जो है सोडियम प्रेजेंट होगी उन सेल्स को, तो वो ज़्यादा से ज़्यादा सोडियम को एब्जॉर्ब करने की कोशिश करेंगे, ठीक है ना, क्योंकि एक कंपनसेटरी मैकेनिज्म तो होते हैं बॉडी में, होम्योस्टेसिस को मेंटेन करना है। लेकिन ये होता है कि जब आपने ड्रग दी होती है, मेडिसिन दी होती है, तो क्योंकि आप उसको एक रिजीम के तहत फॉलो करते हैं, आप उसको twice a day twice a day लेते हैं या वंस अ डे डेली लेते हैं, तो वो ड्रग्स जब आप लोग for the specific duration of that के लिए लेते हैं तो फिर उसका इफेक्ट ज़्यादा होता है, वो ओवरकम कर जाता है बाज़ औक़ात, ठीक है ना, आपके नॉर्मल मैकेनिज्म्स को। तो जब लूप जो लूप जो है loop of Henle ascending limb of loop of Henle में जाएगा या डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स में से ये जो ल्यूमन है, ये जो ल्यूमन का जो सारा कंटेंट है जिसमें सोडियम भी है, वाटर भी बहुत ज़्यादा नॉर्मल से ज़्यादा है, ठीक है ना, और बाइकार्बोनेट आयन भी हैं, तो वो ज़्यादा से ज़्यादा रीअब्जॉर्ब करेंगे। जब वो रीअब्जॉर्ब करेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा पोटेशियम सोडियम एक्सचेंज होगा और पोटेशियम ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो सेल के अंदर आएगी। अब सेल में क्योंकि एक्सेस हो जाएगी और फिर वो सेल को तो इतनी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। कलेक्टिंग ट्यूब्यूल्स खास कलेक्टिंग ट्यूब्यूल्स खास तौर पे इसका जो पोटेशियम की जो कंसनट्रेशन है उसको रेगुलेट करते हैं सेल के अंदर। तो वो क्या करेंगे, जो पोटेशियम चैनल्स के ज़रिए जो है पोटेशियम एक्सक्रीट होता जाएगा, जिसकी वजह से पोटेशियम डिप्लीशन स्टार्ट हो जाती है। आगे भी जितने भी हम लोग पढ़ेंगे उनमें ज़्यादातर जो पोटेशियम डिप्लीशन है वो इसी तरह हो रही होती है, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट डायूरेटिक की तरफ। अब आ जाते हैं loop diuretics या हाई सीलिंग diuretics. इनका जो साइट ऑफ एक्शन है वो है ascending limb of loop of Henle, ठीक है ना, असेंडिंग लिम्ब ऑफ हिनल भी कह सकते हैं, ठीक है ना। आ, अच्छा, ये हाईली एफिकेशियस है in mobilising the sodium and chloride दोनों, ठीक है ना, सोडियम एंड क्लोराइड दोनों जो बॉडी से निकालने के लिए ये बहुत ज़्यादा एफिकेशियस है। वो किस तरह से एफिकेशियस है अभी हम लोग देख लेते हैं। इसमें जो सबसे ज़्यादा कॉमनली यूज़ होता है वो फ्यूरोसेमाइड है, लेकिन अभी हम लोगों ने क्लासिफिकेशन में जस्ट दो पढ़े हैं, फ्यूरोसेमाइड एंड टॉर्सेमाइड। एक आ जाता है ब्यूमेटानाइड और एक आ जाता है एथाक्राइनिक एसिड, ये एडिशनल है। जो ब्यूमेटानाइड है एंड टॉर्सेमाइड ये दोनों बहुत ज़्यादा पोटेंट है, बल्कि फ्यूरोसेमाइड से ज़्यादा पोटेंट है और इनका इस्तेमाल आजकल ज़्यादा बढ़ रहा है। लेकिन एथाक्राइनिक एसिड जो है वो इतना यूज़ नहीं होता क्योंकि इसकी ए डी आर प्रोफाइल जो है वो ज़्यादा है, ठीक है ना, मतलब इसके एडवर्स ड्रग रिएक्शन जो हैं वो बहुत ज़्यादा होते हैं। मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, जैसे वहाँ पर सोडियम हाइड्रोजन काउंटर ट्रांसपोर्टर था, ठीक है ना, जो प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स यानी कि जो carbonic anhydrase inhibitors जो हैं, वहाँ पर जब हम लोगों ने पढ़ा प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स में, वहाँ पर कौन सा ट्रांसपोर्टर था? सोडियम हाइड्रोजन काउंटर ट्रांसपोर्टर था। यहाँ पर जो मौजूद होता है लूप में, वो मौजूद होता है sodium potassium two chloride co transporter, ठीक है ना। Sodium potassium two chloride co transporter होता है और ये loop diuretics इसको इनहिबिट करते हैं, ठीक है ना। यानी कि वो सोडियम पोटेशियम को, ठीक है ना, और साथ दो क्लोराइड को पंप करता है, ठीक है ना। ये एक ऐसा चैनल है। अगर हम लोग नेचर की बात करें कि नेचर की फिजियोलॉजी इतनी परफेक्ट है कि जो ये दो पॉजिटिव आयन है और ये दो नेगेटिव आयन है, यानी कि अगर बॉडी के अंदर कुछ जा रहा है तो वो बिल्कुल इक्वल जो है वो जो है उसकी आयन देखें कितने सेम है कि अगर दो पॉजिटिव जा रहे हैं तो दो नेगेटिव भी जा रहे हैं। पहले अगर एक पॉजिटिव निकलता था प्रॉक्सिमल ट्यूब्यूल से, हाइड्रोजन एक पॉजिटिव आयन है वो निकलता था तो आ, निकलता था तो एक पॉजिटिव आयन जो कि एक सोडियम है, सोडियम जो एक पॉजिटिव आयन है वो अंदर जाता था ताकि एक फिजियोलॉजी, एक जो इलेक्ट्रोलिक इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस है वो मेंटेन हो सके, ठीक है ना। तो ये इनहिबिट करते हैं sodium potassium two chloride transporter को, जो कि मौजूद कहाँ पर होता है? In the luminal membrane in the ascending limb of loop of Henle में मौजूद होता है, ठीक है। अब ये जो असेंडिंग लिम्ब है ये अकाउंट करती है 25 to 30 percent of the filtered sodium and sodium chloride, यानी कि अगर इसकी जो आप कह सकते हैं कि इसकी रीएब्जॉर्प्शन जो है वो 20 टू 30 परसेंट होती है। जो प्रॉक्सिमल ट्यूब्यूल्स की थी उसकी 65 परसेंट अप्रॉक्सीमेटली होती है। जो डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स हैं उनकी एट टू टेन परसेंट होती है। जो कलेक्टिंग ट्यूब्यूल्स हैं उनकी टू टू थ्री परसेंट होती है, ठीक है ना। तो इसकी भी अगर आपको डिटेल चाहिए कि ये किस तरह से सारा कुछ मैकेनिज्म हो रहा है तो मैंने आपको बताया कि मैं एक वीडियो बना सकती हूँ अगर आप लोग जो है इंटरेस्टेड हैं, बिल्कुल डिटेल मैकेनिज्म्स में ही होगी वो, ठीक है ना। और अच्छा, अब यहाँ पर जो है असेंडिंग लिम्ब जो है वो अकाउंट कर दिया twenty five to thirty percent of the filtered sodium chloride, यानी कि इतना ज़्यादा twenty five to thirty percent ये is it is not a small amount, ठीक है ना। Though it is comparatively smaller than proximal tubules but not smaller than distal convoluted tubule और कलेक्टिंग ट्यूब्यूल्स, ठीक है ना, because they account eight to ten and three to two to three percent respectively. Ascending limb account twenty to twenty five to thirty percent of the filtered sodium chloride. तो जब ये ट्वेंटी फाइव से थर्टी परसेंट फिल्टर्ड नहीं करती, यानी कि ये रीअब्जॉर्ब नहीं करती है, ठीक है ना, तो उसकी वजह से क्या होता है कि twenty five to thirty percent load ज़्यादा हो जाता है इन आयंस का, ठीक है ना। यानी कि यूरिन में जो है इनका इन आयंस का लोड इतने परसेंट ज़्यादा हो जाता है, जिसकी वजह से, क्योंकि आगे वाले अगर हम लोग देख रहे हैं तो एक एट टू टेन कर रहा है परसेंट, एक टू टू थ्री परसेंट कर रहा है, तो वो इस जो लोड को वो कंपेंसेट नहीं कर सकता, जिसकी वजह से डायूरेसिस होनी ही होनी है, ठीक है ना। तो जो जो डाउन स्ट्रीम साइट्स हैं कौन कौन से, distal convoluted tubule and collecting tubules, वो अनेबल होती हैं कि वो इतने ज़्यादा सोडियम लोड को कंपेंसेट नहीं कर सकती। दो वो कंपेंसेट करने की कोशिश ज़रूर करती हैं, सोडियम रीअब्जॉर्ब करती हैं, जिसकी वजह से सिर्फ क्या होता है कि पोटेशियम लॉस ज़्यादा होना शुरू हो जाता है, ठीक है ना। लेकिन वो पूरी तरह कंपेंसेट नहीं कर सकती twenty five to thirty percent को, ये एक बिग लोड होता है, ठीक है ना। तो इसलिए क्या होता है कि इसका डायूरेटिक इफेक्ट्स तमाम ड्रग्स की निस्बत जो है वो ज़्यादा है। अगर हम लोग इनके एक्शन देखें तो वो क्या है, ये प्रॉम्प्टली एक्ट करता है उन पेशेंट में भी जिनका रीनल फंक्शन इतना अच्छा नहीं होता, उनमें भी ये एक्ट करता है। और इसके अलावा उन पेशेंट को भी जिनको कोई दूसरा डायूरेटिक जो है वो रिस्पॉन्ड नहीं कर रहे होते, जो किसी दूसरे डायूरेटिक को रिस्पॉन्ड नहीं कर रहे होते, अगर आप लूप डायूरेटिक दें फ्यूरोसिमाइड या टॉर्सीमाइड तो दोनों ही बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं, या ब्यूमेटान ब्यूमेटानाइड, ठीक है ना, तीनों ही मतलब कह सकते हैं इफेक्टिव होते हैं। अच्छा, ये इसका जो एक डिसएडवांटेज है, ये बहुत इंपॉर्टेंट डिसएडवांटेज है कि ये कैल्शियम कंटेंट जो है वो यूरिन में इंक्रीज़ कर देता है, ठीक है ना, यानी कि बॉडी से कैल्शियम लॉस बढ़ बढ़ जाता है जब ये वाला ये ड्रग आप इस्तेमाल करते हैं। In the patient with the normal serum calcium, ठीक है ना, अगर तो नॉर्मल सीरम कैल्शियम है तो फिर हाइपोकैल्शियमिया नहीं होगा, ठीक है ना, क्योंकि जो डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल से कैल्शियम की रीअब्जॉर्प्शन होती रहती है। अभी वो कैसी होती है, वो हम लोग जब डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स में जब थायाजाइड diuretics पढ़ते हैं तब मैं आपको बताती हूँ कि वो किस तरह से नॉर्मल मैकेनिज्म के ज़रिए होती है। तो अगर तो किसी का नॉर्मली ये है, ठीक है ना, नॉर्मल सीरम के अंदर यानी आपकी बॉडी के अंदर नॉर्मल कैल्शियम कंसनट्रेशन है तो फिर आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। हाँ, उन लोगों को जो मतलब ओल्ड एज वुमेन्स हैं, ठीक है ना, जो ऑलरेडी ऑस्टियोपोरोसिस पे के बहुत ज़्यादा वर्नरेबल होती हैं, ठीक है ना, ओल्ड एज वुमेन, उनको बहुत जल्दी ऑस्टियोपोरोसिस हो जाता है, ठीक है, उनमें ये बहुत ज़्यादा लॉन्ग लॉन्ग टर्म यूज़ की वजह से जो है ना ये हाइपोकैल्सीमिया हो सकता है, ठीक है। अच्छा, अब ये जो है फ्यूरोसेमाइड या जो loop diuretics हैं, जिनको हाई सीलिंग diuretics भी कहते हैं, इसमें इनमें क्या होता है कि ये blood flow, renal blood flow को इंक्रीज़ करती हैं पॉसिबली। अच्छा, ये बुक्स की लाइन है कि भी possibly by increasing the prostaglandin synthesis, कि प्रोस्टाग्लैंडिन सिंथेसिस को ये लोग इंक्रीज़ करती हैं जिसकी वजह से रीनल ब्लड फ्लो इंक्रीज़ होता है। अच्छा, अब इसका मतलब क्या है कि जो ऐसे ड्रग्स जैसे एनसेड्स हैं जो कि डिक्रीज़ करते हैं प्रोस्टाग्लैंडिन सिंथेसिस को, वो ऑब्वियसली डायूरेटिक एक्शन को भी कम कर देंगे, यानी कि जितना ज़्यादा ब्लड आएगा किडनी की तरफ उतना ही ज़्यादा फिल्टर होगा, ठीक है, जितना ज़्यादा फिल्टर होगा उतनी ही ज़्यादा फिर वो आगे इनहिबिशन होगी सोडियम की और क्लोराइड की और पोटेशियम की रीएब्जॉर्प्शन उतनी कम होगी, जिसकी वजह से जब कम होगी तो फिर क्या होगा, फिर क्या होगा कि जो वो लोड है वो बढ़ेगा, ठीक है ना, डायूरेसिस ज़्यादा से ज़्यादा होगी, ठीक है। तो अब ये बातें आ जाती हैं कि मतलब जितना ज़्यादा किडनी पे जाएगा ब्लड फ्लो उतना ही ज़्यादा जो है उसकी डायूरेसिस होगी, और ऐसे ड्रग जो कि इसको प्रोस्टाग्लैंडिन को कम करते हैं, ठीक है ना, तो वो डायूरेटिक इफेक्ट भी इसका कम कर रहे होते हैं। इसके बाद इसके थेराप्यूटिक यूज़ को देखना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हम लोगों ने पहले देखा carbonic anhydrase inhibitor, वो ऑल दो जो है वो डायूरेटिक इफेक्ट था, लेकिन उसके थेराप्यूटिक यूजेज ज़्यादा डायूरेटिक कम थे और glaucoma और motion sickness के लिए ज़्यादा था, ठीक है। इसके थेराप्यूटिक यूजेज में मोस्ट इंपॉर्टेंट आ जाता है एक्यूट पल्मोनरी edema या फिर एक्यूट और chronic peripheral oedema from heart failure की वजह से या रीनल इम्पेयरमेंट, यानी रीनल इम्पेयरमेंट और हार्ट फेलियर की वजह से बेशक वो क्रॉनिक edema हो या पेरिफेरल edema हो, ठीक है ना, या फिर पल्मोनरी edema हो, ठीक है ना, एक्यूट कंडीशन का, तो वो जो है इसकी ट्रीट करता है, मतलब loop diuretics इसके ट्रीटमेंट के लिए बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं और ये ड्रग ऑफ चॉइस है। अच्छा, ये जो फ्यूरोसीमाइड और ये जो loop diuretics हैं ये आईवी अवेलेबल होते हैं, ओरल भी अवेलेबल होते हैं, आईवी भी अवेलेबल होते हैं, ठीक है ना। तो फिर ये इमरजेंसी सिचुएशन में इनको आईवी दिया जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसका कि इमरजेंसी सिचुएशन में एक पर्सन आया है, ठीक है ना, आपने उसको डायूरेटिक देना, आप कौन सा डायूरेटिक देंगे, ठीक है ना। तो फिर आपके जो है loop diuretic, क्योंकि ये हाई सीलिंग भी है, हाईली एफिकेशियस भी हैं, ठीक है ना, और आपके आईवी आईवी अवेलेबल भी हैं, सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है। उसके बाद ये हाइपर कैल्सीमिया कॉज कर देता है, ठीक है ना, हाइपर कैल्सीमिया कॉज कर देता है जो loop diuretics हैं। अब ये हाइपर कैल्सीमिया का ये कॉज करता है, तो इसका मतलब ये भी है कि अगर सॉरी ये हाइपर कैल्सीमिया कॉज नहीं करता बल्कि ये हाइपर कैल्सीमिया के ट्रीटमेंट के लिए ये यूज़ होता है कि अगर किसी पेशेंट में जो है हाइपर कैल्सीमिया है, ठीक है ना, तो फिर आप उसको डायूरेटिक दे सकते हैं क्योंकि वो कैल्शियम लॉस को बढ़ाएगा, ठीक है ना। loop diuretic अगर हम लोग देते हैं, क्या कहते हैं, हाइपरकैल्सीमिया के ट्रीटमेंट के लिए, क्योंकि वो ना सिर्फ कैल्शियम के लॉस को, कैल्शियम की जो एक्सक्रीशन को बढ़ाएगा, बल्कि क्योंकि वो वाटर की एक्सक्रीशन को भी बढ़ाएगा, तो इसलिए अगर आप हाइपरकैल्सीमिया को ट्रीट करने के लिए कोई loop diuretic दे रहे हैं तो फिर उस loop diuretic के साथ हाइड्रेशन भी देनी है, यानी कि सलाइन, नॉर्मल सलाइन की फॉर्म में, या वो वैसे वाटर इंटेक उसकी ज़्यादा हो काफ़ी, ताकि उसके अंदर जो है वो डिहाइड्रेशन ना हो, ठीक है। कि अगर ये हाई, अगर आप किसी पर्सन को हाइपर कैल्सीमिया है और आपने उसको ट्रीट करने के लिए, हाइपर कैल्सीमिया को ट्रीट करने के लिए लूप loop diuretic देना है, तो साथ में आपने हाइड्रेशन भी उसकी सही रखनी है ताकि उसको जो है वो डिहाइड्रेशन ना हो, ठीक है ना। अच्छा, उसके बाद आ जाती है हाइपरकैलेमिया, क्योंकि ये पोटेशियम लॉस भी कॉज करवाता है। आप देख रहे हैं कि sodium potassium chloride to chloride का को ट्रांसपोर्टर को ये इनहिबिट कर रहा है, तो इसका मतलब है यहाँ पर तो ये जो है पोटेशियम लॉस करवा ही रहा है, आगे जो डिस्टल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल ने जो ज़्यादा से ज़्यादा सोडियम रीअब्जॉर्ब करना और उसके चक्करों में जो पोटेशियम बाहर आना है वो भी अलग से आना है। तो हाइपर क्या जो जो कैली कैल्सी यूरिया जो है, सॉरी कैली यूरिया जो है वो होना ही होना है, ठीक है ना। तो क्या होता है कि बॉडी में जो है फिर वो हाइपोकैलीमिया हो जाता है। तो अगेन वही बात, जब बॉडी में हाइपोकैलीमिया हो जाता है तो इसका मतलब है कि ये हाइपरकैलीमिया को ट्रीट कर सकता है। हाइपरकैलीमिया के बॉडी में जब ये पोटेशियम का लेवल इंक्रीज हो जाए, ठीक है ना। अब ये डायूरेटिक तो करते हैं कॉज पोटेशियम का लेवल कम, यानी कि हाइपोकैलीमिया कॉज करते हैं, तो फिर आप इसका मतलब है कि ये हाइपरकैलीमिया को ट्रीट करने के लिए ये यूज़ हो सकते हैं, ठीक है ना। अगेन वही बात आ जाती है कि हाइड्रेशन फिर भी आप लोगों ने मेंटेन रखनी है कि अगर सिर्फ पेशेंट को हाइपरकैलीमिया है और आप उसको इसी पर्पज़ के लिए जस्ट डायूरेटिक देना तो फिर उसके लिए भी हाइड्रेशन मेंटेन रखना ज़रूरी है, ठीक है। काइनेटिक्स वही आ जाती है कि ओरल आईवी दोनों अवेलेबल है, सिक्रेट होता है ये यूरिन में, जैसे ये बाइंड होता है उसी तरह ये निकल भी जाता है, ठीक है ना, आफ्टर इट्स हाफ लाइफ। और जिस तरह जैसे जैसे इसका एक्शन काइनेटिक्स में के हिसाब से कम होता है, जैसे ड्यूरेशन ऑफ एक्शन कितनी है, टू टू फोर आवर्स के बाद इसने इस, ये तो हाफ हो जाएगा, ठीक है ना, या फिर बिल्कुल ही एलिमिनेट हो जाएगा बॉडी से।
अच्छा, उसके बाद आ जाती हैं इसके A D Rs. A D Rs में आ जाते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट में कौन कौन से आ जाते हैं, ओटोटॉक्सिसिटी, हाइपर यूरिसीमिया ये कॉज करता है। हाइपर यूरिसीमिया यानी कि ये जो यूरिक एसिड का लेवल है बॉडी में बढ़ा देता है, ठीक है ना। Acute hypovolemia, potassium depletion and hypomagnesemia ये कॉज करते हैं। ओटोटॉक्सिसिटी की तरफ, की तरफ देखें अगर हम लोग तो ये परमानेंट और रिवर्सिबल दोनों तरह की ओटोटॉक्सिसिटी कॉज कर सकते हैं। ख़ास तौर पे अगर आप साथ में कोई ओटोटॉक्सिक ड्रग दे रहे हैं, जैसे अमाइनोग्लाइकोसाइड अगर आप दे रहे हैं और साथ ही में जो है लूप डायूरेटिक भी दे रहे हैं, तो फिर ओटोटॉक्सिसिटी के चांस यानी कि जो बहरापन या फिर कान में से मतलब इस तरह सुनाई ना देना सही तरह बात, वो बढ़ सकता है, ठीक है ना। एथाक्राइनिक एसिड बहुत इंपॉर्टेंट है इस चीज़ में, ठीक है ना। मतलब अगर आप किसी को एथाक्राइनिक एसिड दे रहे हैं तो फिर बहुत ज़्यादा चांस है कि उसको ओटोटॉक्सिसिटी हो सकती है। इसके अलावा ये वर्टिगो भी कॉज करते हैं, ठीक है, लूप डायूरेटिक। अब हाइपर यूरिसीमिया भी ये कॉज करते हैं। अब ये क्या चीज़ है कि जो यूरिक एसिड का लेवल जो है वो बॉडी में बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाना, ये किस वजह से है, फ्यूरोसीमाइड एंड एथाक्राइनिक एसिड ये कम्पीट करते हैं यूरिक एसिड के साथ for the renal secretory system के जरिए। अच्छा, अब ये जो रीनल सिक्रेटरी सिस्टम है ये क्या है कि जो एक ऑर्गेनिक एसिड सिक्रेटरी सिस्टम है, ये एक जिस तरह से सिक्रेशन का हम लोग पढ़ते हैं ना कि जो एक तो फिल्ट्रेशन होती है किडनी में, तीन, तीन प्रोसेसेस हो रहे होते हैं, एक होती है फिल्ट्रेशन, एक होती है सिक्रेशन। एक फिल्ट्रेशन जो है वो जी एफ आर यानी कि ग्लोमेरुलस के जरिए वो हो रही है, ठीक है ना। एक है सिक्रेशन जो डायरेक्टली सेल से जो है वो ल्यूमन में होगी, ठीक है ना। और एक होती है रीएब्जॉर्प्शन यानी कि सेल से जो है अब ब्लड जो ल्यूमन से है वो सेल में जाएगी। सिक्रेशन क्या है, सेल से ल्यूमन में, ठीक है ना। रीएब्जॉर्प्शन क्या है, ल्यूमन से सेल में and then back into the blood, ठीक है ना। तो जो सिक्रेशन होती है ना, जो यूरिक एसिड है बॉडी में जो प्रोड्यूस होता है, बहुत ज़्यादा प्रोटीनिशियस फूड के ज़रिए भी प्रोड्यूस होता है, पल्सेस के ज़रिए ये प्रोड्यूस होता है। तो डिफरेंट चीज़ें हैं जो कि इसका लेवल जो है वो बढ़ा रही होती हैं बॉडी में, ठीक है ना। तो इसमें ये जो है जब ये as a by product produce होता है तो फिर इसने एलिमिनेट किस तरह से होना होता है, सिक्रेशन के ज़रिए। ये फिल्टर नहीं होता, ये सिक्रेट होता है। तो जब ये सिक्रेशन होने जाता है ना तो फ्यूरोसीमाइड और एथाक्राइनिक एसिड इन्होंने भी, इनका भी मैकेनिज्म किडनी में एंटर होने का यही है, यानी कि इनका, इनके लिए भी दरवाज़ा वही है, इन्होंने भी फिल्टर होकर नहीं आना होता, इन्होंने भी सिक्रेट होकर आना होता है। तो फिर ये कम्पीट करते हैं यूरिक एसिड के साथ, जिसकी वजह से ये जब ये कम्पीट करते हैं तो ये एक मैन मेड ड्रग है, ठीक है ना, पोटेंट होते हैं, इनकी डोज ज़्यादा होती है, इनकी कंसनट्रेशन ज़्यादा होती है, तो जिसकी वजह से क्या होती है कि ये उसको इनहिबिट करते हैं, कम्पीट करते हैं और उसको इनहिबिट कर देते हैं और ख़ुद निकल आते हैं उस दरवाजे से, ठीक है ना। यानी कि कह सकते हैं कि उस टाइम पे जो है वो सिर्फ जो एथाक्राइनिक एसिड या फ्यूरोसीमाइड निकल रहे होते हैं, ठीक है ना, जिसकी वजह से यूरिक एसिड नहीं निकलता। जब वो निकलते नहीं है तो चूँकि ब्लड तो जो है वो कॉन्टीन्यूसली वो फ्लो कर रहा है, ठीक है ना, जब वो फ्लो करता रहता है तो फिर वहाँ से उस टाइम नहीं निकले तो इसका मतलब है कि वो अब यूरिक एसिड आगे ब्लड वेसल्स में मूव कर चुका है, ठीक है ना, वह उस पॉइंट से अब आगे वो मूव कर चुका है। जो एथाक्राइनिक एसिड और जो फ्यूरोसीमाइड वो फटाफट निकल गए, ठीक है ना, उस सिक्रेटरी सिस्टम के ज़रिए। लेकिन क्योंकि यूरिक एसिड नहीं निकल सका, वो ब्लड क्योंकि फ्लो तेज़ होता है, वो फ्लो के साथ साथ वो निकलते जाते हैं, वो आगे मूव करता जाता है ब्लड, ठीक है।
तो ये जो है जिसकी वजह से क्या होता है कि एक गाउटी अटैक अगर है किसी को गाउट तो वो गाउट मज़ीद उसका जो है वो इंक्रीज़ हो सकता है। हाइपोवोलीमिया क्योंकि ये एक पोटेंट डायूरेटिक होते हैं तो फिर ये हाइपोवोलीमिया हाइपोटेंशन कॉज कर सकते हैं। हाइपोवोलीमिया बॉडी का वॉल्यूम जो है वो कम हो जाना, ब्लड वॉल्यूम कम हो जाना, जिसकी वजह से hypotension, shock, cardiac arrhythmias cause हो सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आ जाती है potassium depletion, heavy load of the sodium presented to जो है कलेक्टिंग ट्यूब्यूल, जिसकी वजह से इंक्रीज़ हो जाता है exchange of the sodium with the potassium. Again वही बात, जब हैवी लोड आता है distal convoluted tubule, collecting tubule सारे सोडियम को रीअब्जॉर्ब ज़्यादा से ज़्यादा करने की कोशिश करते हैं। जब सोडियम रीअब्जॉर्ब होता है सेल के अंदर, सेल से अंदर जो है उसने जाना होता है सोडियम पोटेशियम एटीपेस के ज़रिए। सोडियम पोटेशियम एटीपेस किस तरह से काम करता है, सोडियम को अंदर सेल के लेके जाता है, पोटेशियम को बाहर निकालता है। जब पोटेशियम जितना ज़्यादा सोडियम अंदर जाएगा उतना ज़्यादा पोटेशियम बाहर आएगा, जितना ज़्यादा सोडियम अंदर हो जाएगा, ठीक है ना। तो जिसकी वजह से हैवी लोड आता है, सारे ज़्यादा अगले पार्ट जो कलेक्टिंग ट्यूब्यूल या डीसीटी वो ज़्यादा से ज़्यादा सोडियम को रीअब्जॉर्ब करने की कोशिश करते हैं, जिसकी वजह से पोटेशियम बाहर निकलना शुरू हो जाता है, ठीक है ना। तो जिसकी वजह से हाइपोकैलेमिया हो जाता है। Loss of the potassium from the cell in the exchange of the hydrogen ion lead to the hypokalemic alkalosis हो सकता है, ठीक है ना। उसके बाद आ जाते हैं हाइपोमैग्नीसीमिया। अगर क्रॉनिक यूज़ हो रहा है, ठीक है ना, दो रीज़न है इसके। एक तो क्रॉनिक यूज़ यानी कि लूप डायूरेटिक बहुत अरसे से इस्तेमाल कर रहे हैं कोई पेशेंट, और साथ में उसकी डाइट जो डाइट है वो भी उसकी इतनी सफिशेंट नहीं है मैग्नीशियम में, ठीक है ना। तो फिर क्या हो जाता है हाइपोमैग्नीसीमिया। जिस तरह ये कैल्शियम की एक्सक्रीशन को जो है वो इंक्रीज़ कर देता है, इसी तरह ये मैग्नीशियम की एक्सक्रीशन को भी जो है वो बढ़ा देता है। ये ख़ास तौर में जो है पर्टिकुलरली कॉमन है कि कहाँ किन में, एल्डरली में, एल्डरली पीपल में बहुत कॉमन होता है। इसको किस तरह से आप लोग जो है वो ट्रीट कर सकते हैं, आप जो मैग्नीशियम सप्लीमेंटेशन है वो आप बढ़ा दो, ठीक है ना। अच्छा, उसके बाद आ जाते हैं ये जो पोटेशियम लॉस है, यहाँ पर हम लोग पोटेशियम स्पेयरिंग diuretics इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर supplementation with the potassium can prevent this potassium depletion, ठीक है ना। तो ये मैं साथ इसके लिख दिए हैं। ये नोट्स अगर आपको चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं कि क्या प्रोसेस। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे थायाजाइड diuretics, ठीक है ना, potassium sparing diuretic and osmotic diuretics. Stay tune and subscribe my channel. अल्लाह हाफिज़।